भारतीय टीम जिम्बाब्वे दौरे के बाद श्रीलंका टूर के लिए तैयार है, जहाँ 27 जुलाई से तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज की शुरुआत होगी। इसके बाद तीन मैचों की ही वनडे सीरीज खेली जाएगी। इसके लिए किसी भी वक्त टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि जिम्बाब्वे के खिलाफ गई युवा टीम में से कुछ खिलाड़ियों को श्रीलंका टूर पर भी जगह मिल सकती है। इनमें से एक खिलाड़ी ऐसा है जिसने टीम इंडिया के लिए डेब्यू करते हुए धूम मचाई थी। जिम्बाब्वे टूर पर कई खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया था। अभिषेक शर्मा ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी का नजारा पेश करते हुए शानदार शतक ठोका था। उन्होंने आखिरी मैच में शानदार गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी निकाला। कहा जा रहा है कि यशस्वी जायसवाल का टीम में स्थान लगभग पक्का है। जायसवाल ने चौथे टी ट्वेंटी में तिरपन गेंदों में तिरानवे रनों की पारी खेलकर टीम इंडिया की जीत में बड़ा योगदान दिया था। ऑलराउंडर में वॉशिंगटन सुंदर की जगह पक्की। वहीं दूसरी ओर रविंद्र जडेजा की जगह वॉशिंगटन सुंदर को मौका दिया जा सकता है। सुंदर ने जिम्बाब्वे टूर पर बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए गेंद और बल्ले से योगदान दिया था। उन्हें player one of the series का खिताब भी दिया गया। उन्होंने पाँच मैचों में आठ विकेट चटकाए थे। जिम्बाब्वे के खिलाफ नाबाद सत्तर सात और उनचास रन की पारी खेलने वाले ऋतुराज गायकवाड़ को भी टीम में जगह दी जा सकती है। हार्दिक पांड्या को कप्तानी नहीं, गौतम गंभीर की टीम इंडिया के हेड कोच के रूप में यह पहली सीरीज होगी। पहले कहा जा रहा था कि हार्दिक पांड्या को टी ट्वेंटी और केएल राहुल को वनडे टीम का कप्तान बनाया जा सकता है। वहीं विराट कोहली, रोहित शर्मा, रविंद्र जडेजा और जसप्रीत बुमराह को आराम देने की बात सामने आई थी। हालाँकि अब कहा जा रहा है कि टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी हार्दिक के बजाय सूर्यकुमार यादव को सौंपी जा सकती है।